हाय फ्रेंड, जो खारे पानी के दाग होते हैं, हार्ड स्टेन होते हैं, उसे हम कैसे क्लीन कर सकते हैं। यहाँ पे सिर्फ मैं आधे लेमन से इसे मैं क्लीन करने वाली हूँ। आप बिल्कुल भी आप सही सुन रहे हैं तो प्लीज़ video ko Pura देखिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें। प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए यहाँ पे कढ़ाई को मैंने ऊपर ऊपर से पहले पोंछ लिया था एक कपड़े से, क्योंकि इसे मैंने बाहर रख दिया था तो अभी मैं भूल गई थी, बारिश में बहुत ज़्यादा गंदी हो गई थी, तो इसे मैंने निकाला है ऊपर से। मैंने सोचा चलिए इसके ऊपर एक वीडियो बना देती हूँ। तो चलिए ये वाली कढ़ाई के लिए मैं यहाँ पे एक प्लेट ले लूँगी, उसमें मैं ऐड करूँगी यहाँ पे बेकिंग सोडा। अब यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी थोड़ा सा विम लिक्विड का, उसे आपको ऐड करना है। और यहाँ पे आपको ऐड करना है अभी लेमन। देखिए मैंने एक लेमन लिया है, इसमें से हम सिर्फ आधे लेमन का यूज़ करेंगे। तो चलिए इसे कट करके इसमें ऐड कर लेते हैं। देख सकते हो लेमन और सोडा यहाँ पे थोड़ा सा उसका रिएक्शन हो जाता है। इससे क्या होता है, जो भी खारे पानी के दाग होते हैं बिल्कुल निकल जाते हैं, बिल्कुल भी नहीं रहते। तो इसका बहुत अच्छा यूज़ मैं बताने वाली हूँ। तो इसे अच्छी तरीके से मैंने मिक्स यहाँ पे कर लिया है। आपके पास जो भी आप स्क्रब का यूज़ करते हो घर में, उसे आपको ले लेना है और जो भी आपने मिक्सचर बनाया है सारी कढ़ाई में उससे अप्लाई आपको कर लेना है। देख सकते हो अभी कितनी हमारी ख़राब लग रही है यहाँ पे कढ़ाई, इसका मैं ऐसे ही यूज़ कर लूँगी सारी कढ़ाई में। तो देखिए ऐसे ही आपको लगा लेना है। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो शेयर किया है हार्ड स्टेन का दाग हम कैसे छुड़ा सकते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा आपको पसंद आया है, तो उसे भी आप ज़रूर चेकआउट कीजिए। लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो देख सकते हो ऐसे ही आपको रगड़ लेना है थोड़ी देर के लिए और इसे आपको छोड़ देना है 10 से 20 मिनट के लिए। अगर स्टेन बहुत ज़्यादा है तो आप ज़्यादा टाइम के लिए भी छोड़ सकते हो। तो चलिए मिलते हैं 10 से 20 मिनट के बाद। तो देख सकते हो फ्रेंड यहाँ पे 10-20 मिनट हो चुके हैं। जो मैंने लेमन यहाँ पे ऐसे ही रखा था उससे हमें अच्छी तरीके से इसे स्क्रब कर लेना है ताकि जो भी जिद्दी दाग है वो आसान तरीके से निकल जाए। तो देखिए ऐसे मैं इसे स्क्रब कर लूँगी लेमन से। तो देखिए यहाँ पे लेमन का कितना अच्छा यूज़ आया है। जो भी आप लेमन वगैरह कट करके उसके छिलके फेंक देते हो तो उसे बिल्कुल ना फेंके, उससे भी आप जो भी गंदगी आपके बर्तनों में उन्हें भी आप क्लीन कर सकते हो। इससे चिकनाहट भी जाती है बर्तन की। आगे जब भी आप लेमन को कट करो उसके छिलके आप इकट्ठा करके रख लीजिए, उसका भी मैं एक वीडियो लाने वाली हूँ बहुत ही जल्द। देख सकते हो यहाँ पे मैंने क्लीन कर लिया है। देखिए कितना हद तक यहाँ पे क्लीन हो चुका है। फिर भी अगर दाग बहुत ज़्यादा है तो चलिए यहाँ पे मैं सेकेंड मेथड भी आपको बताती हूँ। उसमें आपको पानी ऐड कर देना है।
ये देखिए बहुत ज़्यादा अगर दाग है तभी आपको ये वाला स्टेप करना है, नहीं तो पहले स्टेप में ही सारा कुछ निकल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए पानी इतना ऐड करना है जितना कि आपको कालापन निकालना है। और यहाँ पे हम यूज़ करेंगे जो भी आप डिटर्जेंट यूज़ करते हैं उसे आपको ऐड करना है एक चम्मच के करीब, बड़ा वाला चम्मच आपको ऐड कर देना है इसमें। तो देखिए मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया है। इससे क्या होगा, जितना भी यहाँ पे कालापन है वो निकल जाएगा, धीरे धीरे निकलेगा आपको एक से दो बार करने में। और यहाँ पे मैं लेमन थोड़ा सा ऐड कर लूँगी, आधा लेमन। अगर बहुत ज़्यादा ज़िद्दी दाग है तो आपको ये वाला स्टेप करना है, नहीं तो पहले वाले स्टेप में ही सारे दाग चले जाएंगे। तो लेमन में मैं ऐसे ही इसमें ऐड कर लूँगी और इसे अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है कोई भी चम्मच से। तो चलिए इसे मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। इसे अच्छी तरीके से हमें अभी बॉईल करना है ताकि जो भी ज़िद्दी कालापन है वो आसानी से निकल जाए। तो देखिए फ्रेंड यहाँ पे बॉईल आने लगा है पानी में। तो इसे अच्छी तरीके से खौलने तक आपको पकाना है ताकि सारे ही दाग हमारे अच्छी तरीके से निकल जाए, जितना हो सके उतना निकल जाए। इसे आपको दो से तीन बार अगर आपने कर लिया तो आपके बर्तन बहुत ज़्यादा क्लीन हो जाएंगे। देखिए पानी मैंने निकाल दिया है। उस पानी का क्या यूज़ करना है मैं नेक्स्ट आपके वीडियो में बताने वाली हूँ। वो पानी बिल्कुल भी आप फेंकना नहीं है। तो देखिए लेमन से इसे थोड़ा सा और आपको रगड़ लेना है। देख सकते हो हमारी कढ़ाई कितनी हद तक यहाँ पे क्लीन हो चुकी है। अगर ऐसा ही आपने दो से तीन बार कर लिया तो आपकी कढ़ाई बहुत ज़्यादा क्लीन हो जाएगी। इसमें जो भी स्टेन है काले काले वो भी पूरा निकल जाएगी। मैं यहाँ पे बिल्कुल भी फेक आपको नहीं बताने वाली हूँ। जितना यहाँ पे क्लीन हुआ है मैं आपके साथ वही शेयर करूँगी, बिल्कुल भी आपको गलत इन्फॉर्मेशन मैं नहीं दूँगी। देख सकते हो कितनी ज़्यादा यहाँ पे क्लीन हो चुकी है हमारी कढ़ाई। अगर ये वीडियो थोड़ा भी आपको पसंद आया हो तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिए। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखा है, उसे भी आप ज़रूर चेकआउट कीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।